Everyone, my name is Manisha, welcome to MLT Education Point. आज का हमारा टॉपिक है ABO blood group system. ABO blood group system या blood group system क्या होता है ये आप सबने सुना ही होगा, ठीक है। आज हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं कि हमारी ब्लड सेल्स के ऊपर जो होता है, रेड सेल के ऊपर जो होता है, कौन सा एंटीजन प्रेजेंट होता है, तो कौन सी एंटीबॉडी होनी चाहिए, ठीक है। और हम किसे blood group जो है, जैसे ए blood group वाला किसको दे सकता है, बी वाला किसको दे सकता है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। नॉर्मली आपने सुना होगा कि ए blood group system होता है, बी होता है, ओ होता है, तो वो कैसे होता है आज हम ये देखेंगे, ठीक है। तो एबीओ सिस्टम से हम ये पता करते हैं कि हमारी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर कौन सा एंटीजन प्रेजेंट है, ठीक है। क्या आइडेंटिफाई करते हैं कि हमारी जो रेड ब्लड सेल है उसके ऊपर कौन सा एंटीजन प्रेजेंट है और उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी में कौन सी एंटीबॉडी बनी हुई है, ठीक है। तो सबसे पहले इस ABO blood group system को आइडेंटिफाई किया था, ठीक है, कि हमारे जैसे कि हर पर्सन में blood group system होता है, ठीक है, एबीओ ब्लड, किसी का ए ब्लड है, किसी का बी है, किसी का ओ है। तो ये सबसे पहले किसने आइडेंटिफाई किया था, किसने बताया था? कार्ल लैंडस्टीनर ने। किसने बताया था? कार्ल लैंडस्टीनर ने। It is most important point of view main exam and competitive exam in general आपके नॉलेज के लिए भी ये आपको याद होना ज़रूरी है, ठीक है, कि ABO blood group system को जो है वो किसने आइडेंटिफाई किया था, डिस्कवर्ड किसने किया था, तो कार्ल लैंडस्टीनर ने। और कब किया था? 1901 में हमें पता चल चुका था कि blood group system भी कुछ होता है, ठीक है, 1901 में, ठीक है। अब हम देखते हैं कि blood group system कैसे होता है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे, मैंने आपको बताया कि हम इससे क्या देख रहे हैं कि हमारी रेड सेल के ऊपर कौन सा एंटीजन प्रेजेंट है, ठीक है। अब हम आपने ये तो पढ़ा ही होगा कि ये ब्लड होता है, ब्लड के अंदर प्लाज्मा भी होता है, रेड सेल्स भी होती है, ब्लड सेल्स होती है। ब्लड सेल्स में हमने पहले पढ़ चुके हैं आरबीसी होती है, डब्ल्यूबीसी होती है, प्लेटलेट होती है। उसी प्रकार मैंने आपको बताया था कि आरबीसी प्रेजेंट होती है हमारे ब्लड में, ठीक है, और क्या प्रेजेंट होता है? प्लाज्मा होता है, ठीक है। एक तरफ होता है प्लाज्मा और एक होता है ब्लड सेल्स, जिसमें से हम आरबीसी की बात कर रहे हैं क्योंकि आरबीसी के ऊपर हमें एंटीजन को आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। तो आरबीसी के ऊपर यानी कि हमारी सेल के ऊपर क्या प्रेजेंट होता है? एंटीजन प्रेजेंट होता है। और हमारे प्लाज्मा के ऊपर क्या प्रेजेंट होता है? एंटीबॉडी प्रेजेंट होता है, ठीक है। प्लाज्मा के अंदर क्या प्रेजेंट होगा? एंटीबॉडी प्रेजेंट होगी। और आरबीसी के अंदर क्या प्रेजेंट होगा? एंटीजन प्रेजेंट होगा। ये एंटीबॉडी क्या करती है? प्लाज्मा के अंदर वो एंटीबॉडी भी बनती है जब कोई फॉरेन पार्टिकल जो है हमारी बॉडी के अंदर आता है, ठीक है, कोई अदर पार्टिकल जैसे बैक्टीरिया, वायरस, तो उसके अगेंस्ट ये एंटीबॉडी बनती है और उसको फाइट करके किल करने का काम भी करती है। ये एंटीजन जिस तरीके से हमारी आरबीसी के ऊपर प्रेजेंट है उसी प्रकार उस फॉरेन पार्टिकल के ऊपर भी प्रेजेंट होता है, बट ये एंटीबॉडी हमारे एंटीजन को किल नहीं करती है, ये क्योंकि ये कोई फॉरेन पार्टिकल नहीं है, ये हमारी सेल के ऊपर प्रेजेंट होता है, ठीक है, इसलिए ये इसको किल नहीं करती है।
अब हम बात करते हैं, देखते हैं कि कैसे होता, कैसे ग्रुप बनते हैं। ठीक है, हम सबसे पहले रेड सेल ग्रुप की बात करेंगे। तो ये हमारा क्या है, ए, ये है बी, ये है ए बी और ओ। मेनली चार टाइप्स के ब्लड ग्रुप होते हैं, ए होता है, बी होता है, ए बी होता है और ओ होता है। क्लियर है। अब ए कैसे होगा हम ये देखते हैं। ए ब्लड ग्रुप तब कहलाएगा जब हमारी आरबीसी के ऊपर, रेड सेल के ऊपर एंटीजन ए प्रेजेंट होगा। ठीक है, ए ब्लड ग्रुप कब होगा, जब हमारी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर यानी कि इरेथ्रोसाइट के ऊपर, हम आरबीसी को इरेथ्रोसाइट भी कहते हैं, तो उसके ऊपर क्या प्रेजेंट होगा, एंटीजन ए प्रेजेंट होगा। ठीक है, तो हम उसे क्या कहेंगे, ए ब्लड ग्रुप। ठीक है, अब ये एंटीजन ए प्रेजेंट है तो इसके अगेंस्ट हमारी प्लाज्मा में कौन सी एंटीबॉडी प्रेजेंट होगी, एंटी बी। ठीक है, एंटीबॉडी बी प्रेजेंट होगी। ये जस्ट इसके अपोजिट होता है। अगर आपका ब्लड ग्रुप ए है तो आपकी रेड सेल के ऊपर एंटीजन ए प्रेजेंट है। ठीक है, आपका ब्लड ग्रुप अगर बी है तो आपकी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर बी एंटीजन प्रेजेंट है। ठीक है, इसी प्रकार अगर आपका ब्लड ग्रुप ए बी है तो आपकी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर ए एंटीजन भी प्रेजेंट है और बी एंटीजन भी प्रेजेंट है, है ना। अब आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, यहाँ पे, यहाँ देखो कि ये क्या है, हमारा एंटीजन है और ये हमारा क्या है, एंटीबॉडी है। अब यहाँ आओ, ठीक है, मैंने वहां बना रखा है एंटीजन, ठीक है, ये एंटीजन, ठीक है, क्लियर है। ये क्या है, हमारा एंटीजन है, ये भी एंटीजन है, ये भी एंटीजन है और ये भी एंटीजन है। ये आपको एंटीबॉडी यहाँ दिख रही है, ठीक है, क्लियर है। अब आपको ये दिख रहा है ये क्या है, ए ब्लड ग्रुप, ठीक है, ये आपको दिख रहा है बी ब्लड ग्रुप, ठीक है, ये बी बी एंटीजन है, ठीक है। ये डायग्राम के लिए मैंने बनाया है आपके आइडेंटिफाई करने के लिए, ठीक है, आप ताकि इजीली आप इसको देख सको। तो ये हमारा ये जो बना हुआ है ये क्या है, हमारा एंटीजन ए है और ये हमारा क्या है, एंटीजन बी है, ठीक है। अब ये यहाँ पे आपको केवल गोल गोल ऐसा दिख रहा है आरबीसी की सेल पे, तो ये हमारा एंटीजन ए हुआ। आपको ऐसा त्रिभुज जैसा दिख रहा है तो ये हमारा एंटीजन बी हुआ, ठीक है। और अगर आपको त्रिभुज भी दिख रहा है और ऐसा गोल गोल चक्रा बना हुआ हुआ भी दिख रहा है तो यानी कि ए भी है और बी भी है, ठीक है। अब आपको इसके ऊपर कुछ भी नहीं दिख रहा है, यानी कि शून्य है, ना तो ए है ना बी है, तो इसकी रेड सेल के ऊपर एंटीजन ए भी नहीं है और एंटीजन बी भी नहीं है, ठीक है। अब आपको ये एंटीजन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं एंटीबॉडी के बारे में। अभी मैंने आपको बताया कि अगर आपकी रेड सेल के ऊपर एंटीजन ए होगा तो उसके अगेंस्ट कौन सी एंटीबॉडी बनेगी, एंटीबॉडी बी बनेगी, ठीक है। ए के अगेंस्ट बी, और अगर बी है तो बी का उल्टा कर लो, बी का उल्टा सी नहीं होगा, बी का उल्टा करो ए होगा, ठीक है। ए के बाद में बी तो आ रहा है, बट बी का उल्टा अगर आप करोगे तो ए देखना है, ठीक है। तो अगर बी एंटीजन आपकी ब्लड सेल्स के ऊपर हुआ, आपका ब्लड ग्रुप अगर बी हुआ, तो आपके अंदर कौन सी एंटीबॉडी बनी है, ए एंटीबॉडी बनी हुई है, ठीक है। अब यहाँ आते हैं, आपके रेड सेल के ऊपर एंटीजन ए भी है और बी भी है, कौन सा होगा आप बताओ। एंटीजन अगर ए भी है और बी भी है तो एंटीबॉडी होगी नहीं, क्योंकि बी के अगेंस्ट ए बननी थी, ठीक है, और इसके अगेंस्ट ए के अगेंस्ट बी बन रही है और बी के अगेंस्ट ए बन रही है, ठीक है, तो वो दोनों ही नहीं होगी। क्यों नहीं होगी ये भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। अभी इतना याद रखो कि अगर ए बी ब्लड ग्रुप आपका है तो आपके प्लाज्मा में कोई सी भी एंटीबॉडी नहीं होगी, और शून्य है, शून्य मतलब कि कोई भी एंटीजन नहीं है, अगर कुछ भी नहीं है तो दोनों एंटीबॉडी प्रेजेंट होगी, ठीक है, क्लियर है। अब हम देखते हैं कि अगर क्या होता है, मान लो अगर क्या होता है कि अगर रेड सेल के ऊपर एंटीजन ए है और आपका प्लाज्मा में भी अगर एंटीबॉडी ए बनती है तो, ठीक है, आपको यहाँ डायग्राम में इसका शेप दिख रहा होगा, ठीक है। एंटीबॉडी का शेप जो है ये मैंने ऐसा बनाया है, और ये कौन सी एंटीबॉडी है हमारी, बी एंटीबॉडी, और हमने एंटीबॉडी ए का शेप जो है वो इस तरीके का बनाया है। ये शेप जो है वो इसके लिए है और ये शेप जो है वो इसके लिए है। क्लियर समझ में आ रहा होगा आपको कि ये एंटीबॉडी का शेप जो है वो इस तरीके का है और इसका राउंड है, तो ये दोनों आपस में बाइंड नहीं कर सकते, ठीक है। मान लो मेरा ब्लड ग्रुप ए है तो मेरी रेड सेल के ऊपर एंटीजन ए प्रेजेंट है, तो मेरी एंटीबॉडी जो है वो बी होगी, ठीक है, क्योंकि बी एंटीबॉडी और एंटीजन ए जो है वो आपस में बाइंड नहीं कर पाएंगे, और अगर बाइंड नहीं कर पाएंगे तो हमारी बॉडी में क्लम्पिंग नहीं बनेगी, और क्लम्पिंग नहीं बनेगी तो कोई रिएक्शन नहीं होगा, ठीक है। और अगर ऐसा हुआ मान लो कि जिस तरीके जैसे कि ये हमारी क्या है एंटीजन बी है, ठीक है, और मान लो अगर एंटीबॉडी ए हमारी बॉडी के अंदर आ गई तो वो क्या करेगी, इससे इस तरीके से बाइंड हो जाएगी और क्लम्पिंग बना लेगी, बाइंड होके क्लम्पिंग बनने लग जाएगा हमारे ब्लड में, और अगर क्लम्पिंग बनने लग गया तो खून जो होता है वो बहना बंद हो जाएगा, और अगर बहना बंद हो गया तो उसके कारण आपकी मृत्यु भी हो सकती है, ठीक है। तो ये बहुत रेयर कंडीशन में होता है वैसे तो ऐसा, पर हम जब भी ब्लड ग्रुप करवाएं हमारा बहुत ध्यान से करवाएं और श्योर करें कि आपका ब्लड ग्रुप जो है वो ऐसा ही बी है तो बी है या ए बी है या जो भी है, ठीक है, तो उसको श्योर करें ताकि आप अगर आपका कोई आपका ब्लड जो है किसी और को देते हो तो वो उसके अगेंस्ट कोई रिएक्शन नहीं करे, क्योंकि किसी का जान का आ, मामला हो जाता है इसमें, ठीक है। तो हाँ, क्या बात कर रहे थे हम, तो इसलिए इसके अंदर एंटीबॉडी जो है इसके अगेंस्ट बनती है, ठीक है, क्लियर समझ में आ गया, क्योंकि इसके अंदर एंटीजन क्या है, ए है, ठीक है, और अगर इसने ऐसी एंटीबॉडी बनाई, मान लो इसने ऐसी एंटीबॉडी बनाई तो ये इससे क्या करेगा, आके बाइंड कर लेगा, ठीक है।
अगर ये इस, क्योंकि ये क्या है, एंटीबॉडी ए है, ठीक है, और अगर ऐसी बनाई तो ये इससे बाइंड नहीं कर पाएगा क्योंकि इसका शेप और इसका शेप अलग अलग है, ठीक है, तो वो क्लम्पिंग नहीं होगी, क्लम्पिंग नहीं होगी तो कोई रिएक्शन भी नहीं होगी। इसीलिए जो है वो एंटीबॉडी और एंटीजन और एंटीबॉडी जो है उसके डायरेक्ट अपोजिट होती है, ठीक है। तो एंटीजन ए यानी कि आपका ब्लड ग्रुप ए हुआ तो रेड सेल के ऊपर एंटीजन ए होगा और एंटीबॉडी बी होगी, बी है तो ए होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं ए बी की। अब आपको ये समझ में आया होगा तो ये भी अच्छे से समझ में आ ही गया होगा कि अगर ए बी ब्लड ग्रुप आपका है, ठीक है, तो आपकी रेड सेल के ऊपर ए एंटीजन भी है और बी एंटीजन भी है, इसीलिए इसके ऊपर एंटीबॉडी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि अगर इसके ऊपर मान लो कि ए एंटीजन हुआ, ठीक है, सॉरी एक मिनट, इसके ऊपर ए एंटीबॉडी हुई, ठीक है, तो ये क्या करेगी, इससे बाइंड कर लेगी और क्लम्पिंग बना लेगी। और एंटीबॉडी अगर बी हुई तो ये इससे बाइंड कर लेगी और क्लम्पिंग बना लेगी। इसीलिए इसके ऊपर प्लाज्मा में, इसके प्लाज्मा में कोई सी भी एंटीबॉडी नहीं होती है। और अब यहाँ बात करते हैं, ये क्या है हमारा ओ ब्लड ग्रुप है, यानी कि इसके ऊपर कोई एंटीजन नहीं है, ठीक है। और अगर कोई एंटीजन नहीं है तो कोई से भी एंटीबॉडी आके बाइंड कर लेगी तो कोई रिएक्शन ही नहीं होगा, क्योंकि कोई एंटीबॉडी है ही नहीं, किससे रिएक्शन करेगी, किससे फाइट करेगी, घर में कुछ है ही नहीं तो चोर क्या ले जाएगा, वो वाली बात हो गई, ठीक है। तो ये आपको I hope अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ब्लड ग्रुप जो है वो किस टाइप से होता है, किस टाइप से एंटीजन पे एंटीजन और एंटीबॉडी जो है वो प्रेजेंट होती है और रिएक्शन करती है। अब हम देखते हैं कि जैसे कि कौन सा ब्लड ग्रुप जो है वो आप किसको दे सकते हो, यानी कि ए ब्लड ग्रुप वाला किसको दे सकता है। अब हम देखते हैं कि कौन से ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति जो है वो किसको अपना ब्लड दे सकता है, ठीक है। तो हमने अभी देखा कि अगर आपकी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर एंटीजन ए है तो आपका ब्लड ग्रुप कौन सा होगा, ए होगा। और अगर आपकी रेड सेल के ऊपर एंटीजन बी है तो ब्लड ग्रुप आपका बी होगा, और अगर ए बी है तो ए बी होगा, और ओ है तो ओ होगा, ठीक है। तो ये आपकी एंटीजन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका ब्लड ग्रुप जो है वो कौन सा होगा, ठीक है। तो अब हमने अभी देखा कि अगर एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी जो है वो बी होगी, ठीक है, जस्ट इसके अगेंस्ट होगी। और अगर बी है तो ए होगी, और अगर दोनों एंटीजन प्रेजेंट है तो दोनों ही एंटीबॉडी इसमें नहीं होगी, और अगर दोनों ही एंटीजन नहीं है तो दोनों ही एंटीबॉडी प्रेजेंट होगी, ठीक है। ये तो हो गया ब्लड ग्रुप, ठीक है, कि आप इससे आइडेंटिफाई कर सकते हो कि आपका ब्लड ग्रुप कौन सा है। अब हम देखते हैं कि ए ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति किसको ब्लड दे सकता है और किससे ब्लड ले सकता है, ए वाला भी, बी वाला भी, और ए बी वाला भी, और ओ वाला भी, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट वन हम देखते हैं ए ब्लड ग्रुप, ठीक है। तो ए ब्लड ग्रुप यानी कि आपकी रेड सेल के ऊपर एंटीजन कौन सा है, ए एंटीजन है, ठीक है। तो ए ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति जो है वो ए को भी ब्लड ग्रुप दे सकता है और ए बी को भी अपना ब्लड दे सकता है, ठीक है। ए को क्यों दे सकता है? क्योंकि ए के ऊपर हमने अभी देखा था कि ए वाला देगा अगर ए को, ठीक है, तो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी कौन सी बनी हुई है, बी बनी हुई है, तो ये बी एंटीबॉडी जो है वो ए से रिएक्शन नहीं करेगी, ठीक है। अभी हमने डायग्राम में देखा था कि ये इस तरीके की जो है वो एंटीबॉडी, ठीक है, ये ए है तो ये इस तरीके की एंटीबॉडी है, तो ये इससे रिएक्शन नहीं करेगी, ठीक है। तो ए वाला ए को दे सकता है क्योंकि उसके इसमें एंटीबॉडी कौन सी है, बी है, ठीक है। और वो ए बी को भी दे सकता है। ए बी को क्यों दे सकता है? क्योंकि ए बी के ऊपर कोई एंटीबॉडी नहीं है, और अगर कोई एंटीबॉडी नहीं होगी तो एंटीजन से रिएक्शन करेगी ही नहीं, क्योंकि एंटीबॉडी है ही नहीं। आप उसको ब्लड दे रहे हो तो रिएक्शन करेगी नहीं क्योंकि एंटीबॉडी है ही नहीं, तो किसी भी एंटीजन से वो बाइंड नहीं होगी, ठीक है। तो ये ए को भी दे सकता है और ए बी को भी दे सकता है। अब ले किससे सकता है? ले एक तो सबसे पहले तो वो ए से ले सकता है और ओ से भी ले सकता है, क्योंकि ओ क्या है, यूनिवर्सल डोनर है, ठीक है, सर्वदाता जिसे हम कहते हैं, यानी कि ये सभी को दे सकता है, दान करने का काम करता है कौन, ओ, और लेने का काम करता है कौन, ए बी, यानी कि ए बी सभी से ले सकता है, यानी कि यूनिवर्सल रिसीवर, और ओ सबको दे सकता है, यानी कि यूनिवर्सल डोनर हम इसे कहते हैं। इसी प्रकार बी का भी सिस्टम है कि बी ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति जो है वो बी को भी दे सकता है और ए बी को भी दे सकता है, और लेगा किससे, केवल बी से और ओ से, ठीक है। क्यों दे सकता है ए बी को, मैंने आपको ये बता दिया है, क्योंकि ए बी के ऊपर कोई एंटीबॉडी नहीं प्रेजेंट होती है, और अगर एंटीबॉडी नहीं प्रेजेंट है तो एंटीजन ए हो या बी हो, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। और बी से लेगी तो क्या होगा, क्योंकि इसके अगेंस्ट अगर बी को दे रही है, ठीक है, तो क्या होगा, एंटीबॉडी कौन सी बनी हुई है, ए बनी हुई है, तो वो बी से रिएक्शन करेगी नहीं, ठीक है। और अगर ओ से ले रही है तो ओ के ऊपर तो कोई सा एंटीजन ही नहीं है, एंटीजन ही नहीं है तो एंटीबॉडी किससे रिएक्शन करेगी, ठीक है। इसीलिए बी वाला जो है वो ओ से भी ले सकता है और बी से भी ले सकता है। और ए बी की बात करें तो ए बी जो है वो यूनिवर्सल रिसीवर है। यूनिवर्सल रिसीवर कैसे, यानी कि ये ए से भी ले सकता है, बी से भी ले सकता है, ए बी से भी ले सकता है और ओ से भी ले सकता है, ठीक है। अब यहाँ आते हैं अपन, यानी कि ए जो है वो ए बी जो है, ये रहा ए बी, ए बी ए से ले सकता है क्योंकि इसके ऊपर कोई एंटीबॉडी नहीं है। हमने पहले ही देखा कि इसके ऊपर कोई एंटीबॉडी नहीं है, तो ये ए से ले, इसके ऊपर ए एंटीजन आए, बी एंटीजन आए, ओ आए, इसको कोई फर्क नहीं पड़ सकता। तो ये बी से भी ले सकता है, ए बी से भी ले सकता है और ओ से भी ले सकता है, क्योंकि इसके ऊपर कोई एंटीबॉडी नहीं है और एंटीबॉडी नहीं है तो कोई रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है। अब बात करते हैं ओ की, तो ओ जो है वो क्या है, हमारा सर्वदाता है, यानी कि यूनिवर्सल डोनर है, ये सभी से दे सकता है, लेकिन लेगा केवल किससे, ओ से ही। क्यों? क्योंकि ये दे तो सभी को सकेगा, क्योंकि इसके ऊपर कोई क्या नहीं है, कोई एंटीजन नहीं है, ठीक है। बट ये लेगा किससे, केवल ओ से ही, जिसके ऊपर कोई एंटीजन नहीं हो। अगर एंटीजन नहीं होगा तो एंटीबॉडी रिएक्शन नहीं करेगी। और अगर ओ ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति किसी ए ब्लड ग्रुप वाले से, जैसे कि ये इसका ए ब्लड, ये ए ब्लड ग्रुप है और ये अगर ओ को देता है तो इसके ऊपर कोई एंटीजन नहीं है, और एंटीजन नहीं है मतलब कि दोनों ही एंटीबॉडी प्रेजेंट है, ठीक है। ये यहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, मैं हटा देती हूँ इसको, ठीक है, ओके। तो अगर एंटीजन नहीं है तो दोनों ही एंटीबॉडी प्रेजेंट है, ठीक है। और अगर ये ए से ले रहा है तो ये ए जो है इससे बाइंडिंग कर लेगी, बी से ले रहा है तो ये बी बी से बाइंडिंग कर लेगा, ए से ले रहा है तो ए बी से बाइंडिंग कर लेगा। इसीलिए अगर ओ से ले रहा है तो ओ के ऊपर तो कोई एंटीजन ही नहीं है, एंटीजन नहीं होगा तो ये एंटीबॉडी किसी से रिएक्शन ही नहीं करेगी, ठीक है। तो इसीलिए ये ओ जो है वो सबको दे सकता है, लेकिन ले केवल ओ से ही सकता है, ठीक है। तो I hope आपको ब्लड ग्रुप और ब्लड ग्रुप सिस्टम जो है वो पूरे अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे आर एच सिस्टम के बारे में, यानी कि ये तो हमने देखा ब्लड ग्रुप ए बी या ए बी या ओ, ठीक है। अब आपने ये भी सुना होगा कि ब्लड ग्रुप जो है वो पॉजिटिव भी होता है और नेगेटिव भी होता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में आर एच सिस्टम के साथ, यानी कि ब्लड ग्रुप पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ। इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में शेयर करें।